सबसे पहले तो आप मेरे चनल पर नहीं हो तो मेरे चनल को स्ब्सक्राइब कर दीजे और सबसे पहले इसकी आर्निंग की प्रोसस कैसी है बहुत लोग को परेशानी होती है कि रमी गेम में अर्निंग कैसे की जाती है इसके दो प्रोसेस होते हैं एक तो गेम खेलके और दूसरा है रेफर करके अगर आपको गेम प्ले नहीं करना हो तो आप रेफर करके भी अच्छी खासी यार्णिंग कर सकते हो अगर आपको लगता है कि आपके पास पैसे नहीं है आप आड नहीं कर सकते हो सो आप प्रेफर करके भी बहुत ही अच्छा तरीका है बैस तरीका है सो आप अच्छी खासे आनिंग कर सकते हैं इस कैसी प्रोसस से उसकी डीटेल्स मैं आपको दे दूँगी 40 रुपे तुरंत आजाएं ओटीपी देखे वेरिफाय अकाउंट कर लेना है जैसे आपको वेरिफाय अकाउंट हो जाएगा सो आपके अकाउंट में 40 रुपीज आ जाएंगे तुरंत तो देर किस बात की चलिए कैसी प्रोससे मैं आपको आपके आपको डाउंट कर लेना है सो गाइज ओके कर लीजिएगा हर आप्लीकेशन को डाउंट कर लीजिगा सो यहाँ पे हमारा रमी नबाब गेम आ गया है यहाँ पे अप्लिकेशन प्ले हो जाएगा और गेट्चर लॉगिंग पे आ जाएगा सो गाईज यहाँ पे नोटिस वगेरा आता है जो आप पड़ भी सकते हो सो गाईज आप इससे फ्रेंट को रेफर भी कर सकते हो इसे मिलते वो भी यहाँ पे बता रहा है सो गाईज इसके बारे मैं आपको डीटेल में बताऊंगी यहाँ पे आपको वी आईपी अकाउंट देखने को मिल जाते हैं वीकली बोनस के ओप्शन भी यहाँ पे मिल जाते हैं तो गाइज जैसे के आप देख सकते हैं मैं इस मेरे अकॉन में फर्स्ट बार लोगिन होई थी तब मेरे पास सिर्फ दस रुपए थे तो गाइज मुझे दस रुपए से तीस रुपए एक्स्ट्रा लेने थे उसके लिए आपको मोबाइल नंबर फाइन करना पड़ता है नंबर डाने के बाद आपको अपना पासवर्ट क्रेट कर दीजिए इस ओटीप को एंटर करके आप थर्टी रुपीज एड़ कर सकते हो जैसे कि टेन प्लस थर्टी एंड इस इक्वेल टू फोर्टी सो यहां पर मेरे अकॉन पर फोर्टी रुपीज हो जाएंगे फोर्टी रुपीज एड़ होने के बाद यहां पर बहुत सारे ओप्षिन आ जाते हैं अड़ होने के बाद मैं आपको रीफर एंड आने वाले फीचर्स के बारे में बता देती हूं उसके बाद आपको गेम कैसे खलनी है उसके बाद डिपोजिट कैसे करना है वो भी मैं आ अगर आप पाच लोगों को इनवाइट करोगे तो आपको पचास रुपे मिलेगा जाधा से जाधा आप टेन लोगों को इनवाइट करोगे तो आपको फाइव हैंड रुपीज मिलेगा सो गाइस काफी सही ओफर है सो आप लोग जाएए अपने दोस्तों को वाटसप फेस जबाएंगे उतना आपको जितना जादा डाउनलोड करांगे उतना आपको इन्वीटेशन केस का कोड मिल जाएगा और रीफर और वाले तो काइज यहां पर आप देख सकते हैं रूल देखने को मिल जाते हैं गेमस के वह चेक्स कर माई बोना चेक कर सकते हो कितने सारे कितने सो अब मैं आपको बता देती हूँ आपके अकाउंट के अंदर आपको पेमेंट कैसे डिपोजिट करना है सो यहां पर आपको शॉप का ओप्शन दिख जाता है अगर हम पेमेंट डिपोजिट कर लेते हैं छोटा सा क्लिक करने के बाद जैसके आप देख सकते हो कुछ इस तरीके लोडंग होगा नेम डालना है सबसे पहले आपका नाम फिर फोन नुमबर और एंड मेल बैक नहीं जाना है यहां प Dreams प्रोसेस पर क्लिक करके वेरिफाइघ कर लेना है जैसी मैंने प्रोसेस करने के आपके सामने ऐप्शन आ जाते है wallet के wallet से आपको payment करवाना है या फिर UPI से तो यहाँ पर UPI select करूँगी मैं Paytm select कर देती हूँ मैं तो यहाँ पर number और Paytm के ID डालने पड़ती है तो यहाँ पर आपको fill up कर देना है बड़ाफ़ से इसके बाद आपको pay पर click कर देना है यह जो है आपकी UPI transaction पर जाएगी आपको notification on करना है आपके Paytm account पर एक notification आएगा उस पर click कर जगा जैसी हम click करेंगे आपका Paytm account जो है आपकी mobile के अंदर open हो जाएगा यहाँ पर OTP वगेरे डाल के इसके अंदर आप enter हो जाओगे उसके बाद आपको जो request आई है उस request को आपको pay करना है ठीक है 51 रुपीज का आपको pay करना है Pay now पर जो गाई जैसी के आप देख सकते हैं मैं Pay now पर click कर रही हूँ यह मैंने successfully transaction कर दिया है बिना cut किये हमें जाना है आपके अंदर रमी नब आपके अंदर चले जाएंगे तो Payment successfully हो जाएगा बाकी आपको कुछ भी नहीं करना है Simply Automatically AP के बाहर हो जाएगा So guys यहाँ पर आप देखिए हमारे Recharge successfully हो चुका है Recharge करने से hidden games आ जाएंगे Successful हो जाने के बाद आपको एक बार game को Restart कर देना है उसके बाद मेरे account पे hidden game आ जाएंगे So guys मैंने games को restart किया और मेरे account पे सारे hidden game आ गए जैसे की 7 up downs Car Regulations Triger vs Dragon पे क्लिक करूँगी So मैं इसे आपको Play करकी दिखाऊंगी इस पे earning कैसे और किस टाइप से आपको इसके अंदर बेट लगानी है यह ध्यान से समझेगा guys So Tiger vs Tiger पे मैं क्लिक करूँगी Dragon vs Tiger पे मैं क्लिक करूँगी आपको Play Now पे क्लिक कर देना है इसी पे option पे आप क्लिक करोगे So देखिए guys हमारा game एंटर हो जाएगा So guys जैसे कि आप देख सकते एक साइड ड्राइगर ने एक साइड ट्राइगर है जिसमें बड़ा कार्ड आएगा जिसको बड़ा कार्ड आएगा जिसके वीन होने के ज्यादा चैंसेस है अगर आप ड्राइगर पे बेट लगा रहे हो So आप ड्राइगर पे लगा रहे हो इस टाइप से आपको concept रखना है So guys, चले मैं भी आपको win करकी दिखाती हूँ So किस टाइप से हमको play करना है वो मैं बताती हूँ So guys, first मैं क्या करूँगी dragon के उपर अगर 10 का loss होता है तो मैं 30 से लगाऊंगी अगर 30 का भी हो गया तो मैं 70 से start करूँगी So 10 रुपई की बेट मैंने ड्राइगर पे लगा दी है और अब हमें यहाँ बेट करना है बेट करना है So यहाँ फटा फट से उपन होने वाला है बेट करना है थोड़ा सा यहाँ पे आप देख सकते हो Dragon की उपर मैंने 10 रुपई का card लगाया था तो यहाँ पे मैं Dragon की सबसे So guys यहाँ पे हमें वेट करना पड़ेगा 30 रुपई का लगाना है अगर आप 10 का लॉस हो जाते हो तो 30 और 30 का लॉस हो जाते हो तो 70 और 70 लॉस हो जाते हो तो 1.500 का लगाना और उसके आगे पे आप लगा सकते हो Guys मतलब पाइटी चेंज नहीं करना है So total मैंने यहाँ पे ड्राइगन के ऊपर केस लगा देती हूँ So guys यहाँ पे मैं वीन हो जाती हूँ तो मुझे फिर से 70 का केस लगाना पड़ेगा अगर मैं वीन हो जाती हूँ मुझे 10 से और अगर लॉस हो जाती हूँ तो 70 से मुझे मैंने इसके उपर अभी 30 का लगाया है So guys आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं फिर से लॉस हो चुकी हूँ So लॉस होने के बाद मुझे क्या करना है 70 से मुझे यहाँ पे लगाना है एक बार मैं 50 करूँगी और दो बार 10-10 So यहाँ पे हमें ड्राइगन के साथ वेट करना है रेट करना है पहले मैं 10 का लगाया वो लॉस हो गया So यहाँ पे मैं लगा रही हूँ देख से रुपई से So guys सबसे पहले मेरा 10 का लॉस हुआ 30 का लॉस हुआ और 70 का अभी मेरी देख सो का लगाया है So yes guys मैं विन कर चुकी पूरे का पूरा पेमेंट आप मैं आपको बताओ तो कि आपको किस टाइप से पेमेंट विड्रॉल करना पड़ेगा Simply आपको क्या करना है विड्रॉल वाले ओप्शन पे आपको क्लिक करना है इस पे टैप करिएगा जितना भी आपको विड्रॉल करना है जितना भी आमाउंट आपको विड्रॉल करना है वह अपना अमाउंट डाल दीजेवा है So guys मुझे यहाँ पे 500 रुबिस विड्रॉल करने है Simply आपको अपने एड बैंक पर क्लिक करना है So guys यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है बैंक अकाउंट की डिटेल्स भरनी है So guys आपको बैंक अकाउंट चूज कर लेना है इमेल कोड का So guys आपको सिफ सेव कर लेना है और सेव करने के बाद यहाँ पी सो गाइस यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट एड़ हो जाएगा और आप अपने पेमेंट एजिली विड्रॉल कर सकते हैं